हेलो दोस्तों, स्वागत हाँ सभी का हमारी उडूब चैनल हिंदी इंग्लिश लर्णिंग में आजम पढ़नी जा रहे हैं वाई प्रदूशन पर ड़ लाइनों का बहुती छोटा सा निवन्द, पुचली शुरू करते हैं लाइन नमबर एक, वाई प्रदूशन मुख्यता हवायों के दूशित होने के कारण होता है लाइन नमबर दो, फैक्टरियों और कारखानों से निकलने वाले धुएं से वाई प्रदूशन सबसे ज़्यादा बढ़ता है कि अभर एक, कि अभर एक, अभर एक, कि अभर एक, कि अभर एक, वाई प्रदूशन से भीने वाई प्रदूशन से ज़ित है लाइन नमबर 3 वायू प्रदूशन में हानिकारक वायू जैसे सल्फर, नाइट्रोजन एवं कार्बन डायोकसाइड शामिल होते हैं लाइन उनल अजोजन एवं कार्ण में हाएं जैसे सल्फर, नाइट्साइड भाल जैसे सल्फरोजन जैसे सल्फर, भी भी रणियूर भी यजर भी वायूर्ण है लाइन नमबर चार वाई प्रदूशन के कारण अस्थमा और दमा जैसी अनेक बिमारियां लोगों को हो रही है लाइन नमबर पाच वाई प्रदूशन का एक कारण पेड़ों की कटाई भी है लाइन नमबर चार ओक्सीजन की मात्रा का कम होना मनुष्य के जीवन के लिए खतरनाक है जीवन के पेड़गों के लुटशन है लाइन नमबर साथ एक सर्वे की अनुसार प्रतेक वर्ष 90 लाख लोग वाई प्रदूशन की वज़ा से मर जाते हैं लाइन नमबर आठ वाई प्रदूशन का एक कारण गाड़ियों से निकलने वाला धुआ भी है लाइन नमबर नौ वाई प्रदूशन से बचने के लिए ओक्सीजन की मात्रा बढ़ानी चाहिए लाइन नमबर दस वाई प्रदूशन से बचाओ के लिए अधिक से अधिक पेड लगाना चाहिए